आप देखते नहीं, देखो, कुश्चन क्या है हमारे पास, कि अगर P term जो है, वो Q है, और Q term जो है, वो P है, तो दो कुश्चन पूछता है आपसे, आपसे कहता है Nth term बताओ, तो Nth term बताओ भी पूछ सकता है, शो करने के लिए पूछ सकता है, वो आएगा P plus Q minus R, और आपसे ये भी कह सकता है, कि P plus Q term बताओ, चीक है सर, तो ये दो चीज़े आप से पूछ सकता है, P plus Q term आएगा 0, तो खेर, इस तरह के questions में, आपको करना क्या होता है, करना ये होता है, कि जो दिया है, वहाँ से start करे, इवन क्या है हमारे पास, इवन है, हमारे पास P term, P term का formula बताओ हो गया, मुझे क्या होता है, A plus P minus 1B, very good, A plus P minus 1 into D, और इसकी value कितनी गीवन है, Q, और Q term कितना है, P, A plus Q minus 1B, Z, और इसकी value कितनी है, जाद दोनों को minus करना, क्या जुद पढ़िया, simplify करने की, तो A से A क्या हो जाएगा, यहां से D common लीजे, तो P minus 1 minus Q plus 1 D common, इस side क्या बचेगा, तो ज़रा 1 से 1 cancel करें, तो आपके पास left side में है P minus Q, और right side में Q minus P, इसमें से minus common ले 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 जाए, तो P minus Q से P minus Q क्या होगा, तो D की value कितनी आएगी, minus 1, D की value minus 1, equation 1 में रखना ज़रा, क्या आएगा, A plus P minus 1 into D, तो ज़रा इसे करना, A minus P plus 1, तो A की value कितनी आगई, P plus Q minus 1, A की value कितनी आगई, P plus Q minus 1, अब आप खुद बताओ, A की value P plus Q minus 1 है, और D की value minus 1 है, अब आप जो भी term निकालना, निकाल लीजिए, आप कहा रहे हो, N-A term बताओ, N-A term का formula क्या होगा, बताओ, N-A term का formula क्या होगा, यह बताओ, A plus N minus 1, D, A plus N minus 1 into D, A की value कितनी आई है, P plus Q minus 1, P plus Q minus 1, D की value कितनी आई है, minus 1, अपन करना सारे brackets ज़रा, P plus Q minus 1, minus N plus 1, क्या हो जाएगा सार, P plus Q minus 1, तो फिर क्या प्रूफ करना था, प्रूफ करना था, जी, सार्सका, इसको प्ली सो छोटा करे कि मैं स्क्रीन शॉट ले लूँगा, नहीं मैं आपको पीडिएफी बेज रहा हूँ, अप्रेश्या, झाल, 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 ऑ्रूफ करना.